किन वस्तुओं के सेवन के उपरांत भी पूजा पाठ, स्नान दान आदि किया जा सकता है, आइए जानते हैं चाणक्य के इस नीति से। इक्षुरापः पयोमूलं तांबूलं फलमौषधं भक्षयित्वा अपि कर्तव्याः स्नान दाना आदिकाः क्रिया। अर्थात गन्ना, ईख, जल, दूध, कंद, पान, फल और औषधि, इन वस्तुओं का सेवन करने के उपरांत भी स्नान, दान, पूजा पाठ आदि किया जा सकता है। व्याख्या। इस श्लोक में चाणक्य ने उपरोक्त वस्तुओं के सेवन के उपरांत भी संध्या, पूजन, दान, तर्पण आदि नित्य कर्मों का निर्देश किया है। यदि कोई व्यक्ति रोगी है, तृषा पीड़ित अथवा प्यासा है या भूखा है तो वह औषध, गन्ने का रस, फल, कंद, दूध आदि के सेवन के बाद भी नित्य कर्म कर सकता है। सज्जनों, यदि आपको चाणक्य की इस नीति से थोड़ी सी भी सीख मिली हो तो ऐसे ही और भी चाणक्य नीति सुनने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नीति को लाइक, शेयर और कमेंट करने की कृपा करें। धन्यवाद।